कहते हैं अगर किसी को सक्सेस बहुत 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 मतलब मेहनत करके मिलती है, क्योंकि मेरी जो जर्नी है ना वो ऐसी है, मतलब ये स्टार्ट करी तो कुछ महीनों तक ऐसा। Welcome back to my channel, कैसे हो आप सब लोग। सो गाइस, आज की इस वीडियो के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज का ये वीडियो होगा मेरे चैनल का पहला Q&A Video. मैंने दो दिन पहले कम्युनिटी पोस्ट डाला था कि मैं अपने चैनल पे Q&A Video करना चाहती हूँ, तो अगर आपको जो भी कुछ मुझसे पूछना है about me, my YouTube journey या और भी कुछ जो भी पूछना है आप मुझसे पूछ सकते हो। और ना कल मैंने अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी पे पोस्ट किया था कि मैं अपने यूट्यूब चैनल पे Q&A Video करना चाहती हूँ, तो आप मुझे मतलब कमेंट भी कर सकते हो यूट्यूब पे जाके, और या आप मुझे डीएम कर दो। तो मुझे बहुत सारे डीएम्स आए और मतलब मैं बहुत शॉक्ड रही कि मतलब मेरे यूट्यूब के जो सब्सक्राइबर्स हैं उसके अकॉर्डिंग जो मेरे इंस्टा के फॉलोवर्स हैं वो बहुत एक्टिव हैं। मतलब मुझे कल ऐसा फील हुआ क्योंकि इंस्टाग्राम पे मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, तो मैंने थोड़े क्वेश्चंस यूट्यूब से पिक किए हैं, थोड़े इंस्टाग्राम के डीएम से पिक किए हैं, क्योंकि काफ़ी सारे जो क्वेश्चंस थे वो ऑलमोस्ट सेम थे। तो अगर मैंने किसी का क्वेश्चन नहीं पिक किया है और मुझे जहाँ लगा होगा कि क्वेश्चंस काफ़ी सारे सेम है, तो प्लीज़ आप बुरा मत मानना कि आपका नेम मैंने क्यों नहीं लिया, मुझे जिन मतलब जो पहले मुझे दिखा मैंने उनका ले लिया, ऐसा कुछ नहीं है कि उनका क्यों लिया उनका क्यों लिया, तो कोई भी बुरा मत मानना प्लीज़, आपको आपके क्वेश्चन का आंसर ज़रूर मिल जाएगा। सो, अभी आप देख सकते हो मैंने कोई मेकअप नहीं किया, ठीक है, क्योंकि मैं get ready with me with Q&A video करने वाली हूँ। मतलब मेकअप भी करते जाएंगे, बातें भी करते जाएंगे, थोड़ा सा ईजी हो जाएगा वीडियो को करना, क्योंकि मैं इस तरीके से टॉक थ्रू वीडियो नहीं करती हूँ, मैं वॉइस ओवर ज़्यादा करती हूँ। तो मुझे लगा थोड़ा मेकअप में ध्यान जाएगा ना तो <laughs> थोड़ी नर्वसनेस कम होगी। सो, इसलिए आ, मैंने सोचा चलो रेडी भी साथ साथ होते रहेंगे। तो अब ना हम क्या करते हैं, टाइम वेस्ट ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि इस तरीके के वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबे हो जाते हैं। बट अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे, और मैं पक्का कहती हूँ आप में से जो जो यूट्यूब स्टार्ट करना चाहती हैं, जो लेडीज़ मेरी तरह हाउसवाइफ्स हैं जो यूट्यूब स्टार्ट करना चाहती हैं पर उनके अंदर थोड़ी हेजिटेशन है कि वो कैसे स्टार्ट करें, कैसे मैनेज करेंगी, तो आप सच मानो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा ये वीडियो। सो एंड तक बने रहना, थोड़ा वीडियो लंबा हो सकता है बट आप एंड तक बने रहोगे आपको बहुत बहुत मोटिवेशन मिलने वाला है, ये मेरी गारंटी है। सो, अब ज़्यादा बातें नहीं करते, फटाफट से ना मेकअप भी स्टार्ट करते रहते हैं और साथ साथ मैं आपके क्वेश्चंस के आंसर भी देती जाऊंगी। और जो भी क्वेश्चंस थे मैंने उनको राइट डाउन कर लिया है, तो मैं एक एक करके क्वेश्चन पढ़ती जाऊँगी, मेकअप करती रहूँगी, इनके आंसर आपको देती रहूँगी। तो पहले प्राइमर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये पर्पल का 24 कैरेट गोल्ड सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। ऑयली स्किन के लिए तो बहुत अच्छा रहता ही है, लेकिन गर्मियों में हर टाइप के स्किन पे ये बहुत अच्छा रहता है। बहुत ही बढ़िया वाला प्राइमर है, आप डेफिनेटली इसको ट्राई कर सकते हो। सो, साथ ही साथ हम अपना पहला क्वेश्चन पिक करेंगे। सो, पहला क्वेश्चन है संजना त्रिपाठी का, ये पूछ रही है कि प्लीज़ दी अपनी यूट्यूब जर्नी शेयर करो। डियर संजना, अगर आप ये जानना चाहते हो कि मेरा यूट्यूब चैनल मैंने स्टार्ट किया कैसे था, मतलब होता है ना कि हर किसी का चैनल किसी ना किसी वजह से स्टार्ट करता है कि क्या वजह थी चैनल स्टार्ट करने की। अगर आपको जानना है ये तो ना इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो अपने चैनल पे काफ़ी पहले बनाया था, उसका लिंक मैं ऊपर आपको आई बटन में दे रही हूँ, तो आप ना उस वीडियो को चेकआउट कर लेना, उस वीडियो को देख लेना। उसमें मैंने बता रखा है कि ये चैनल मैंने मेरा कैसे स्टार्ट हुआ था, क्योंकि अगर अभी बताने बैठूंगी तो ये वाला वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और अगर मैं अपनी यूट्यूब जर्नी की बात करूँ तो अपनी जर्नी से मैं ना ही बहुत ज़्यादा खुश हूँ सच बताऊँ तो, और ना ही मैं बहुत दुखी हूँ। बस इस उम्मीद पे काम करती जा रही हूँ कि कभी ना कभी ऐसा टर्न, जैसे ना मैंने बहुत यूट्यूबर्स के मुंह से सुना है कि रातों रात ऐसा हो गया, मतलब मैं जब सुबह उठी तो मेरी एक वीडियो ऐसे वायरल हो गई, ये हो गया वो हो गया। तो कहते हैं हर किसी की मतलब जर्नी में कोई टर्निंग पॉइंट आता है, तो मैं अपना टर्निंग पॉइंट का वेट कर रही हूँ। और ज़्यादा दुखी मैं इसलिए नहीं अपने आप को बोलूँगी क्योंकि ऐसा नहीं है मुझे कुछ भी नहीं मिल रहा, मैं खाली वीडियो बनाती चली जा रही हूँ, बदले में मुझे कुछ नहीं मिल रहा, मुझे बदले में बहुत कुछ मिल भी रहा है। मैं आ, मुझे यूट्यूब से भी इनकम आती है, मुझे ब्रांड से भी आ, पैसे आते हैं भाई वीडियो बनाने के ऑनेस्टली, और प्रोडक्ट्स तो काफ़ी सारे आते ही हैं, तो ऐसा नहीं है कुछ नहीं मिल रहा। तो तो अभी मैं ना दुखी हूँ ना खुश हूँ, बस मैं अभी अपना सच्ची लगन से काम करती जा रही हूँ। तो ये है मेरी यूट्यूब जर्नी फ़िलहाल की। और आप सबका अगर प्यार बना रहा ना तो जैसे लोगों के रॉकेट की तरह चैनल उड़ते हैं ना, आई होप मेरा भी कभी ना कभी ऐसा ज़रूर होगा। सो आई होप संजना आपको आपका आंसर मिल गया होगा। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। स्किन केयर में मैं अपना लिप बाम लगाना भूल गई थी, तो मैंने सोचा नेक्स्ट क्वेश्चन पिक करने से पहले मैं ज़रा लिप बाम लगा लेती हूँ। दीप्ति शाह पूछ रही हैं Blue Heaven, Swiss Beauty, Insight Cosmetics या Mars Cosmetics, which is your favourite brand? ये काफ़ी अच्छा और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगा है मुझे, क्योंकि ये चारों के चारों ब्रांड अफोर्डेबल हैं और इनके प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे होते हैं। हर एक प्रोडक्ट नहीं कहूँगी, लेकिन कुछ कुछ प्रोडक्ट्स तो ऐसे आपके भी इनके फेवरेट्स होंगे जो आप यूज़ करते होंगे, क्योंकि अफोर्डेबल हैं और बहुत अच्छे होते हैं। सो, पहले मैं ज़रा फाउंडेशन को भी साथ साथ अप्लाई कर लेती हूँ ताकि मेकअप भी कंप्लीट हो और आपका क्वेश्चन का आंसर भी। फाउंडेशन के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Swiss Beauty air brush finish full coverage foundation. अभी जो आपने मेरे से दीप्ति क्वेश्चन पूछा है कि इन सब में से Blue Heaven, Insight Cosmetics, Mars Cosmetics या स्विस ब्यूटी, इन सब में से मेरा फेवरेट ब्रांड कौन सा है, तो मैंने थोड़ा थोड़ा सा फाउंडेशन लगाया और अब मैं इसको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। और ये एन वाई बे का ब्यूटी ब्लेंडर है, बहुत अच्छे हैं यार, अफोर्डेबल हैं, ब्लेंडर बहुत ही अच्छे हैं। तो आते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो जैसे ऐसा नहीं है दीप्ति कि मतलब मैं किसी एक ब्रांड को बोल दूं कि यही मेरा फेवरेट है।
ऐसा कुछ नहीं है। सो ओवरऑल मैं दीप्ति आपको यही बोलूँगी कि फेवरेट तो क्या यार, सब में कुछ ना कुछ फेवरेट है सब में, लेकिन मार्स कॉस्मेटिक्स में ज़्यादा प्रोडक्ट्स मुझे पसंद आते हैं। तो अगर मैं फिर नंबर वन पे बोलूँगी तो मुझे मार्स कॉस्मेटिक्स के प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे लगते हैं। मार्स के ब्रशेज़ हैं, मार्स का प्राइमर है, हर कुछ प्रोडक्ट मार्स का भी अच्छा नहीं है, ये भी ध्यान रखना। कुछ कुछ प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, ब्लश पैलेट है, लिपस्टिक्स कितनी अच्छी है मार्स कॉस्मेटिक्स की, बहुत अच्छा फाउंडेशन है गाइस, देखो कितनी आसानी से ब्लेंड हो गया। सो आई होप दीप्ति आपको आपके इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। कंसीलर लगाने से पहले हम पिक करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है पीयू साहा से। पीयू साहा पूछ रही हैं, दी आपकी फैमिली में कौन-कौन है, आपकी यूट्यूब जर्नी और दी आप कहाँ से हो। अच्छा, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, आप कहाँ से हो, ये मुझे बहुत पूछा गया है, तो इसलिए मैंने हर किसी का क्वेश्चन देखो नहीं पिक किया। इन्होंने दो तीन क्वेश्चन इकट्ठे पूछ लिए थे तो मैंने इनका पिक किया है, तो आप सबको भी आपका आंसर मिल जाएगा। प्लीज़ कोई बुरा ना माने कि हमारा नाम क्यों नहीं लिया या आ, हमारा क्वेश्चन क्यों नहीं पिक किया। चलो अब आंसर भी देंगे, साथ साथ कंसीलर अप्लाई करेंगे। और कंसीलर के लिए जैसा कि मैंने अभी आपको पहले बताया, मेरा फेवरेट अफोर्डेबल में स्विस ब्यूटी का कंसीलर, भाई बहुत ही अच्छा कंसीलर है। इसका रिव्यू, इसका ऑक्सीडेशन टेस्ट आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। वैसे जो मैंने फाउंडेशन अप्लाई किया था अभी वो फुल कवरेज था, तो काफ़ी अच्छा है, ज़्यादा नीड नहीं पड़ती कंसीलर की। तो मैंने थोड़ा थोड़ा सा कंसीलर अप्लाई किया। अब इसको ब्लेंड करती हूँ और मैं आपके क्वेश्चन का आंसर देती हूँ। सो, सबसे पहला क्वेश्चन है आपका कि दी आपकी फैमिली में कौन-कौन है। तो डियर मैं एक जॉइंट फैमिली में हूँ, ठीक है। मेरी फैमिली में टोटल हम दस मेंबर्स हैं, जिसमें आ, मेरी mother in law, father in law, मेरी मतलब जेठ जेठानी, उनके दो बच्चे, और उसके अलावा मैं, मेरे हस्बैंड और मेरे दो बच्चे, तो टोटल हम दस लोग रहते हैं। और फिर आपने पूछा है आपकी यूट्यूब जर्नी बताओ। तो मैंने अभी जो पहला क्वेश्चन पिक किया था पीयू, तो उसमें मैंने क्लियर कर दिया था मेरी यूट्यूब जर्नी कैसी है, अभी कैसी चल रही है। तो जैसी चल रही है ना, आप लोगों के सपोर्ट की बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरत है। आप लोग कहते तो हो कि आप हमें बहुत अच्छे लगते हो, आपका समझाना हमें बहुत अच्छा लगता है, आप बहुत अच्छे से समझाते हो, तो फिर आप वीडियो देख के चले जाते हो, आप वीडियो को ना ही प्यार देते हो उतना अच्छे से, ठीक है। तो ये सब चीज़ें भी बहुत ज़रूरी होती है ना। अगर आप चाहते हो कि मैं आपके साथ और अच्छे अच्छे कंटेंट शेयर करूं तो उसके लिए आपके प्यार की, सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आ, देखो पता क्या होता है, मैंने ना लाइफ में एक चीज़ सीखी है, सुनी है, कहते हैं कि जब किसी को सक्सेस ऐसे, जैसे उसने कुछ स्टार्ट किया, सक्सेस अगर ऐसे मिलती है ना एकदम, तो वो ऐसे भी बहुत जल्दी हो जाता है। मतलब ऐसा मैंने सुना है। और कहते हैं अगर किसी को सक्सेस बहुत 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 मतलब मेहनत करके मिलती है, क्योंकि मेरी जो जर्नी है ना वो ऐसी है, मतलब ये स्टार्ट करी तो कुछ महीनों तक ऐसी रही, फिर ऐसी हुई, फिर कुछ महीनों बाद ऐसी हुई, फिर कुछ महीनों बाद ऐसी हुई, ठीक है। तो इस तरीके से मेरी जर्नी चल रही है। तो I hope जो मैंने ऐसा सुना है कि जब ऐसे हल्के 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 करके आप ऊपर चढ़ते हो तो आप काफ़ी लंबा टाइम वहाँ तक रहते हो। सो, इसी उम्मीद पर मैं काम करती चली जा रही हूँ। मैं पीछे मुड़ के बिल्कुल नहीं देखती कि मेरी वीडियोस पे व्यूज़ आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, मेरी वीडियो कैसा काम कर रही है। मैंने बिल्कुल पलट के देखना बंद कर दिया, क्योंकि जितना हम पलट के देखेंगे उतना हम अपना मन ख़राब करते हैं और फिर उसके बाद हम दुखी हो जाते हैं और अपना काम करना बंद कर देते हैं। तो मैंने एक चीज़ जो सीखी है वो ये, और अब मैं आप सबको भी यही कहना चाहूँगी जो जो यूट्यूब पर काम करना चाहते हैं या जिन्होंने शुरू किया है, आप काम करते जाओ, पलट के देखना बिल्कुल बंद कर दो, बिल्कुल बंद कर दो, क्योंकि जितना पलट के देखते हैं मन बहुत ख़राब होता है। ये मैं बता रही हूँ, मेरी अभी तक की यूट्यूब का जो भी जर्नी का एक्सपीरियंस रहा है, पलट के मत देखो, बिल्कुल मत देखो। अगर आपने ठान लिया आपको एक अच्छा यूट्यूबर बनना है, पलट के देखना बंद कर दो, बस मैं इतना ही कहूँगी। बाकी आपकी मर्जी, पलट के देखोगे तो दुखी रहोगे मेरी तरह। बिल्कुल पलट के देखना बंद कर दो। मैं सच्ची जो वीडियो डालती हूँ ना, मैं नहीं देखती पलट के कि वो कैसा काम कर रही है। कभी कभी डैशबोर्ड में दिखता अरे ये वीडियो अच्छा उठ गई, तो मैं कहती हूँ अच्छा अच्छी बात तो उठ गई, मैंने तो सारी अच्छे से बनाई है, अब सब नहीं उठती तो मैं क्या कर सकती हूँ। तो इसलिए मैं मन ख़राब नहीं करती। अब अपना मन ख़राब करूँगी फिर काम में मन नहीं लगेगा, तो मन ख़राब हमें करना ही नहीं है। फिर इन्होंने पूछा है कि दी आप कहाँ से हो, तो चलो अभी उसका भी आंसर देती हूँ। पहले पाउडर सेटिंग कर लेते हैं, इससे पहले कि कंसीलर जो है वो क्रीज कर जाए, तो पाउडर सेटिंग भी कर लेते हैं, क्योंकि मेकअप भी साथ साथ कंटिन्यू रखना है हमको, बातें करना है और मेकअप भी करना है। और ये मैं यूज़ करी हूँ एन वाई बे का लूज़ बनाना पाउडर। सो मैं हूँ गाइस उत्तराखंड से, नियर बाय हल्द्वानी नैनीताल, ठीक है। मेरे घर से नैनीताल का रास्ता मात्र एक घंटे का है, मतलब एक घंटे का भी नहीं। अगर मैं घर से अभी गाड़ी में बैठूंगी और ट्रैफिक ना मिले तो मैं आधे पौने घंटे में नैनीताल पहुंच जाऊंगी, मतलब मैं इतना नज़दीक हूं वहां से, ठीक है। तो मैं इस एरिया में रहती हूं। अब मैं अपनी आईब्रोज़ को डिफाइन करूंगी, जिसके लिए मैं यूज़ करूंगी ये स्विस ब्यूटी की माइक्रो प्रिसीजन आईब्रो पेंसिल। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक क्वेश्चन को हम पिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोमल झा का, ये पूछ रही हैं कि दी आप अपने काम कैसे मैनेज करते हो, घर एंड यूट्यूब। मतलब इनका पूछने का है कि मैं अपने घर को, फैमिली को और यूट्यूब को कैसे मैनेज करती हूँ। गाइस देखो, टाइम मैनेज करना ये हमारे हाथ में होता है कि हम किस हिसाब से अपने टाइम को बांट सकते हैं, क्योंकि देखो मैंने जैसा कि पहले भी कहा है कि जो अनमैरिड गर्ल्स हैं उनके लिए यूट्यूब करना या कोई भी काम करना थोड़ा सा ईजी हो जाता है।
क्योंकि उनके ऊपर फैमिली की आ, किसी तरीके की और घर की बच्चों की ज़िम्मेदारी नहीं होती है। लेकिन जो मेरी तरह हाउस वाइफ्स हैं जो घर बैठे आ, मतलब घर का भी काम पूरा देखती हैं और उसके अलावा बाहर का भी वो काम देखती हैं, तो उस केस में क्या होता है, थोड़ा देखो मुश्किल तो होता है, क्योंकि आ, हर चीज़ को आपको टाइम पे, हर काम को टाइम पे ख़त्म भी करना है ना, हर चीज़ को टाइम पे करना है, तो थोड़ा मुश्किल होता है। बच्चे हैं, बच्चों को आपको मतलब स्कूल भी भेजना है, उनके सारे काम करने हैं, अपने घर के सारे काम करने हैं। मे भी उन लोगों के लिए और थोड़ा इजी रहेगा जिन्होंने एक मतलब हर काम के लिए अगर कोई ना कोई मेड रखी है, लाइक मतलब उनके कपड़े भी मेड धो जाती है, बर्तन भी मेड धो जाती है, हर काम मेड कर देती है। कई लोग तो आ, मतलब कपड़े आयरन कराने के लिए भी मेड रखते हैं। बट आ, मैं अपना बताऊँ तो मैं पहले भी एक बार बता चुकी हूँ कि मैं सिर्फ फ्लोर क्लीनिंग लाइक झाड़ू पोछा, इसके अलावा जो घर के सारे काम होते हैं और घर के कितने काम होते हैं ये हर एक हाउस वाइफ जानती है, जिनके साथ बच्चे हैं उनको तो और अच्छे से पता है। तो हर एक काम, बर्तन हो कपड़े हो, सब करते हो। अगर आप लोग कहोगे फिर आप किसी को क्यों नहीं लगवा लेते आप बर्तन के लिए कपड़ों के लिए, तो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, देखो हर किसी का अपना अपना नेचर होता है। मुझे अपना काम खुद करना बहुत पसंद है, जब तक मैं मैनेज कर पा रही हूँ मैं खुद ही करूँगी, और जब कभी लगेगा मैनेज नहीं हो रहा है तब की तब से देखी जाएगी, लेकिन जब तक मैं मैनेज कर पा रही हूँ मैं अपना काम खुद ही करूँगी। रूटीन बताऊँ अपना तो अर्ली मॉर्निंग, साथ साथ मैं आईब्रो भी कर लेती हूँ, नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा। अर्ली मॉर्निंग से मेरी ड्यूटी शुरू हो जाती है। आ, सुबह बच्चों को स्कूल भेजना होता है सात बजे, तो मैं सुबह साढ़े पाँच पौने छः तक उठ जाती हूँ और उसके बाद मैं उनका लंच प्रिपेयर करती हूँ, फिर बच्चों को स्कूल भेजती हूँ। देन उसके बाद घर के कितने काम होते हैं ये हर एक हाउस वाइफ को पता है, उन्हें गिनवाने की मुझे ज़रूरत नहीं है। इतने काम जो घर के होते हैं मैं करती हूँ। फिर दोपहर हो जाती है, ये सब सुबह का काम निपटाते दोपहर हो जाती है, फिर लंच प्रिपेयर करती हूँ और जब तक लंच प्रिपेयर होता है बच्चे स्कूल से आ जाते हैं और फिर हस्बैंड आ जाते हैं शॉप से, तो बच्चों को हस्बैंड को लंच करा के, सबको लंच कराने के बाद मैं उसी टाइम हैंड टू हैंड अपनी किचन क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि बाद में भी ये काम मैंने करना और बाद में मेरे पास टाइम होगा नहीं, क्योंकि शाम को मैं कितना बिजी होती हूँ अभी मैं आपको आगे बताती हूँ। तो आफ्टर लंच ना मैं सारा काम, पूरी किचन क्लीन करके, बर्तन वर्तन पूरे धो के निपटा के, फिर जैसे ही मैं फ्री होती हूँ इतना टाइम हो जाता है। उसके बाद आ जाते हैं मेरे ट्यूशन वाले बच्चे चार बजे, और चार से लेके शाम के पाँच, साढ़े पाँच, साढ़े पाँच बज ही जाते हैं। साढ़े पाँच मुझे बच्चों के साथ हो जाता है, ट्यूशन वाले बच्चों के साथ, फिर बच्चे जाते हैं। देन उसके बाद मैं एक कप चाय पीती हूँ, थोड़ा माइंड रिलैक्स करती हूँ और मैं फिर जाती हूँ किचन में डिनर की प्रिपरेशन करने। तो मैं क्या करती हूँ फिर डिनर वगैरह रेडी किया। डिनर रेडी करने के बाद अब मैं ज़रा थोड़ा आई मेकअप भी कर लेती हूँ, आगे बढ़ते जाते हैं, वन मिनट। आई मेकअप बहुत सिंपल करना है तो मैं मार्स के इस फेस पैलेट से ही कर लूँगी। बहुत अच्छा है ये पैलेट, तो मुझे ज़्यादा हैवी नहीं करना, हल्का सा करना है, तो मैं इस पैलेट का यूज़ कर रही हूँ और बहुत ही सिंपल सा करूँगी। और ये मार्स कॉस्मेटिक्स का ही ब्रश है और मैं ये पिंक शेड लूँगी और उसको अपनी पूरी आईलिड पे, क्रीज पे लगा दूँगी, देन थोड़ा सा शिमर यूज़ करूँगी, दैट्स इट. बहुत ही सिंपल सा आई मेकअप होता है, हर ओकेजन पे भी चल जाता है, बहुत सिंपल होता है, मतलब अच्छा भी लगता है। तो आ, मैं क्या कह रही थी, हाँ ठीक है, तो डिनर वगैरह मैं अपना पूरा रेडी करती हूँ। देन उसके बाद क्या होता है, डिनर भी निपटा के फिर अपनी किचन को मैं अच्छे से क्लीन कर देती हूँ एक बारी। कभी-कभी जल्दी भी यूट्यूब का काम मुझे शुरू करना पड़ता है, तो उस टाइम मैं डिनर प्रिपेयर करके ना अपने रूम में आ जाती हूँ वीडियो बनाने। तो आ, मैं डिनर वगैरह निपटा के, वैसे मोस्टली ऐसा ही होता है, किचन क्लीन करके रात के लगभग आठ बज जाते हैं, नौ बज जाते हैं, हम लोग डिनर जल्दी कर लेते हैं, तो टाइम से हम डिनर करते हैं, फिर मेरी किचन भी क्लीन हो जाती है टाइम से, और मैं आ जाती हूँ अपने इस रूम में। और उसके बाद मैं अपना यूट्यूब का काम स्टार्ट करती हूँ। और यूट्यूब का काम देखो ऐसा होता है, जब आप कोई मेकअप करते हो ना, आपका काफ़ी टाइम लगता है, ये सब जानते हैं, मेकअप करने में अच्छा खासा टाइम लगता है, उसको रिमूव करो, फिर जो पूरा मेकअप फैलाया उसे समेटो, यार बहुत काम होता है। तो इसलिए मैं कई बार कहती हूँ ना, आधी आधी रात हो जाती है, सच में आधी आधी रात हो जाती है। तो आधी आधी रात तक हम काम करते हैं, फिर अगली मॉर्निंग फिर से नेक्स्ट वही एक मदर की, हाउसवाइफ की ड्यूटी शुरू हो जाती है। तो जब काम हमने खुद फैलाए हैं तो मैनेज भी हमें उनको खुद ही करना है, कोई दूसरा नहीं करेगा। अगर मैंने अपने घर के कामों के साथ साथ बाहर की ट्यूशन्स भी रखी हैं और यूट्यूब को भी कर रही हूँ, तो इसे मैनेज भी मुझे खुद करना है और अपने हिसाब से मुझे हर काम करना है ना। तो यही है कि मैं आपको भी यही बोलूँगी, अगर आपने काम खुद फैलाए हैं तो उनको समेटो भी खुद, अपने हिसाब से करो, अपने टाइम को मैनेज करो। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी, अगर आप यूट्यूब स्टार्ट करना चाहते हो, आपका यूट्यूब करने का मन है, ठीक है, तो आप ना वही फील्ड चूज़ करना जिसमें आपका पूरा इंटरेस्ट हो, मतलब आपको लगे कि हाँ ये काम मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। क्योंकि अगर आप कोई अलग फील्ड चूज़ करोगे तो आप ना ही आपको आपके काम में मज़ा आएगा और ना ही आप बहुत लंबा टिक पाओगे, ये बात पक्की है, ठीक है। मेरा पता क्या है, मेरा शुरू से ही मेकअप वगैरह में बहुत इंटरेस्ट रहा है, बहुत ज़्यादा शुरू से, आ, मतलब जब से कॉलेज टाइम, स्कूल टाइम से मेरा इंटरेस्ट रहा है, इसी वजह से मैं इस काम को कर पाती हूँ। नहीं तो पता क्या है, सारा दिन थकने के बाद आपका मन नहीं करेगा काम करने का यूट्यूब पे। लेकिन अगर आपका काम ऐसा है जो आपकी थकान को मिटा देगा, समझ रहे हो आप मैं क्या कहना चाह रही हूँ, अगर आपका काम ऐसा है जो आपकी थकान को दूर कर दे, इसका मतलब है वो काम आपका पैशन है, जुनून है, उस काम में आप माहिर हो, आप अपनी लगन से कर रहे हो तो आप अपनी थकान भी भूल जाते हो। और मेरे साथ ऐसा ही होता है, जब मैं सारा दिन, पूरा दिन इतना, मैंने आपको अपना शेड्यूल बताया, और मैं जब रात को अपने रूम में आके यहाँ पर वीडियो बनाती हूँ, मेकअप मतलब जब मेकअप करने से पहले बहुत लगता है थकान हो रही है यार कैसे कर पाऊँगी, लेकिन जब मैं स्टार्ट कर देती हूँ ना फिर पता ही नहीं लगता दो चार पाँच घंटे मेरे कहाँ चले जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो पैशन है, काम जो आपको अच्छा लगता है वही करना, दूसरा फील्ड कभी भी चूज़ मत करना, नहीं तो फिर क्या होगा, आपका मन ही नहीं करेगा, आप कभी थके होगे, आप अपना काम करोगे ही नहीं। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना। मैंने पिंक शेड पूरी अपनी आईलिड पे लगाया और इसी पैलेट में से थोड़ा सा मैं ये ले रही हूँ हाईलाइटर शेड, और इसको मैं अपनी वन थर्ड आईलिड पे लगा दूँगी। बहुत सिंपल सा मैं मेकअप कर रही हूँ, वो भी मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि मेरा थोड़ा ध्यान बटा रहे, मैं बातें कर पाऊँ। मैंने आज से पहले इतनी बातें अपने चैनल पे नहीं करी हैं, तो पहली बार कर रही हूँ, वो भी कैम ऑन कैमरा, ठीक है। पता नहीं आप सबको कैसी लग रही होंगी, कैसी नहीं लग रही होंगी, लेकिन गाइस मतलब मुझे ऐसा होता है ना कि मैं जो चीज़ फील कर रही हूँ, जो मैं स्ट्रगल कर रही हूँ, या हर कभी कभी पता है मेरा भी मन बहुत दुखी हो जाता है। मतलब कई बार मैं अपने हस्बैंड को कहती हूँ मेरा दिल करता है मैं यूट्यूब क्विट कर दूँ, मतलब इतनी मेहनत कर रही हूँ लेकिन उस लेवल तक क्यों नहीं जा पा रही। लेकिन फिर मैं अपने मन को समझाती हूँ, कई बार सोचती हूँ मैं मैं नहीं करूँगी काम, और ये ना सबके साथ होता होगा, क्योंकि जब आप मेहनत बहुत अच्छी करते हो और आपको रिजल्ट उतना अच्छा नहीं मिलता तो मन दुखी तो होता है, परेशान कभी-कभी हो जाता है। लेकिन यार यही पॉइंट होता है, अगर यहाँ हार मान जाओगे फिर कभी कुछ नहीं कर पाओगे। फिर मैं अपने मन को समझाती हूँ नहीं भैया काम करती चल, पीछे मुड़ के मत देख। सो यही फंडा अपनाती हूँ और इसी वजह से आप देखो वीडियोस डालती रहती हूँ, नहीं तो कई बार सच में बड़ा डीमोटिवेट मैं हो जाती हूँ, ये बात पक्की है और हर कोई होता होगा यार। मेहनत के अकॉर्डिंग अगर हमें रिजल्ट नहीं मिलता ना तो हम डीमोटिवेट हो ही जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रज्ञा का, ये पूछ रही है कि दी आप अपनी वीडियो कैसे शूट करते हो, मतलब आप कौन-कौन से गैजेट्स यूज़ करते हो, आपका कौन सा कैमरा है, कौन सा ट्राईपॉड है, कौन सी रिंग लाइट है, आप क्या-क्या चीज़ें यूज़ कर रहे हो, तो वो सब कुछ मेरे से पूछना चाह रही हैं। और ये क्वेश्चन मुझे बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगा क्योंकि जिस तरीके से मैं वीडियो शूट करती हूँ, मैं आपके साथ अभी ज़रूर वो क्लिप भी शेयर करूँगी, वीडियो के लास्ट में करूँगी, ठीक है, अभी नहीं करूँगी। तो पहली चीज़ तो ये प्रज्ञा कि मैं आ, कैमरे से शूट नहीं करती हूँ, मैं अपने फ़ोन से शूट करती हूँ। और मुझे बहुत लोग जो भी कभी पूछता है कि आप कौन से कैमरे से शूट करते हो, तो मैंने हमेशा बताया है कि मैं फ़ोन से शूट करती हूँ। और मेरा जो फ़ोन है वो बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है, मैं वीवो वी ट्वेंटी से शूट करती हूँ और इसका कैमरा मुझे बहुत पसंद है। मैंने अभी तक इसे चेंज नहीं किया, मैं चाहूँ तो चेंज कर सकती हूँ अभी फ़ोन, बट मैं अभी इससे सेटिस्फाइड हूँ तो इसलिए मैं इसको भी चेंज नहीं कर रही हूँ। आगे चेंज करना होगा, आ, कुछ भी चेंज करूँगी अगर मैं तो डेफिनेटली आपको ज़रूर बताऊँगी।
आ, दूसरा आपने पूछा रिंग लाइट आप कौन सी यूज़ करते हो, तो मैं कोई भी ब्रांडेड रिंग लाइट यूज़ नहीं करती हूँ, मैं अपनी home made ring light use करती हूँ। मैं आपको ज़रूर एंड में दिखाऊंगी। और ये चीज़ दिखाने में मुझे किसी तरीके की शर्म नहीं है। ऐसा नहीं है कि मैं ख़रीद नहीं सकती यार, मैं इतना इन मतलब इनकम मेरी है कि मैं एक रिंग लाइट चार पाँच हज़ार की ख़रीद सकती हूँ, बट मैं नहीं ख़रीदती। मैं मेरी सोच ऐसी है कि जब तक जिस चीज़ से मेरा काम चल रहा है ना, मैं उससे ज़रूर चलाऊँगी, मैं फालतू खर्चे नहीं करूँगी। तो रिंग लाइट जो है वो मेरी होममेड है, बाद में ज़रूर दिखाऊंगी वीडियो के एंड में। और बाकी ट्राईपॉड मैं डिजिटेक का यूज़ कर रही हूँ, कौन सा है वो भी लास्ट में आपको पता लग जाएगा। और बैकग्राउंड वगैरह कैसा है तो आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिलेगा वीडियो के एंड में, क्योंकि मैं आपको बाकायदा क्लिप से ही शेयर करूंगी ताकि आपको भी यार ये समझ में आए कि स्टार्टिंग में भी चैनल शुरू किया नहीं आपने और इतना खर्चा कर लिया। मतलब मैं तो चाहूँ अभी कर सकती हूँ, मैं फिर भी नहीं करती। मुझे ऐसा जब तक काम चल रहा है चल रहा है, करेंगे यार खर्चा भी, इतनी इनकम भी नहीं आ रही यार कि मैं पूरा सेटअप ही बना लूँ, मैं बड़े बड़े महंगे गैजेट्स ले आऊँ। आप लोग उतना प्यार दोगे तो मैं ज़रूर लाऊँगी, लेकिन अभी नहीं। अभी मैं कैसे करती हूँ, मेरे पास कोई प्रॉपर वैनिटी नहीं है, कुछ नहीं है। मैं किस तरीके से अपना सामान रखती हूँ, क्या करती हूँ, मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। और इसमें मुझे बिल्कुल शर्म नहीं है। अगर आपको कोई भी हेट कमेंट किसी को करना होगा इस वीडियो के बाद में, अरे आपने ये नहीं ले सकते वो नहीं ले सकते, तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे पता है मुझे कैसे रहना है, कैसे चीज़ों को मैनेज करना है, कहाँ पे अपना इतना मेहनत से कमाया हुआ पैसा मुझे इन्वेस्ट करना है, कहाँ खर्च करना है, ये मुझे पता है ना, मैं ही जानती हूँ ना। तो इसलिए मैं ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि बहुत सी लेडीज़ ऐसी भी होंगी ना जिनके पास इतनी चीज़ें, इतना पैसा नहीं है खर्च करने के लिए। तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ, काम शुरू करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है चीज़ों की, कोई ज़्यादा रिंग लाइट ये वो ऐसा कुछ नहीं है। मेरे ये वॉल पे मैंने ये देखो कर्टन लगा रखा है, मेरा कोई प्रॉपर सेटअप नहीं है। रिंग लाइट मेरी बिल्कुल जुगाड़ू है होममेड, और मेरी कोई वैनिटी नहीं है, मैंने बॉक्सेस में सामान रख रखा है। कई बार सोच रही हूँ कि ड्रॉर्स वगैरह लेना है मेरे को, लेकिन बस वही हो ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा कि ड्रॉर्स लूँगी थोड़ा मैनेज हो जाएगा, लेकिन फिर भी चल रहा है यार, जैसे चल रहा है अभी दिखाऊंगी आपको। तो आपके क्वेश्चन का आंसर अभी आपको लास्ट में मिलेगा। तो मैं फटाफट से पहले आईलाइनर लगा लेती हूँ, क्योंकि बातें करते करते मैं आईलाइनर नहीं लगा पा रही हूँ, ठीक है। तो पहले आईलाइनर लगाती हूँ, फिर आपसे बात करती हूँ। तो मैंने हल्का सा आईलाइनर और काजल लगा लिया। तो अब पिक करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रिया गेमर का, ये पूछ रही है what is your YouTube income. So YouTube income का तो सीन क्या है वो मैं अभी आपको बताती हूँ, क्योंकि बहुत लोगों को बड़ी आसानी से मिली है, मुझे इतनी आसानी से नहीं मिली थी। मेरा चैनल तो सिक्स मंथ में ही मोनेटाइज हो गया था, बट क्योंकि व्यूज़ उतने अच्छे नहीं आते थे तो जो मेरी पहली सैलरी है वो मुझे आई थी मोनेटाइज होने के चार महीने बाद। और सैलरी आपको पता ही है, जब हंड्रेड डॉलर कंप्लीट हो जाते हैं तो सैलरी आती है। तो आ, मतलब क्या हुआ था, जो पहली सैलरी थी वो आई थी मुझे चार महीने बाद, ठीक। और उसके बाद दूसरी सैलरी मुझे आई थी तीन महीने बाद। तो स्ट्रगल देखो आप मेरा, तब भी मैंने हार नहीं मानी है और आपको भी नहीं माननी है। अगर आप यूट्यूब पे काम करना चाहते हो तो आपको इतना पेशेंस चाहिए, इतना सब्र चाहिए। अगर नहीं है तो फिर आप यूट्यूब पे काम नहीं कर सकते। <laughs> मैं आपको क्लियर बता दूं, जब मुझ जैसा इंसान हार मान जाता है बीच बीच में, तो जो बिल्कुल ही मतलब जिसमें सब्र है ही नहीं वो तो क्या ही करेगा फिर। तो पहली आई थी चार महीने बाद, दूसरी आई थी मुझको तीन महीने बाद, ठीक है। और दूसरी क्या, तीसरी भी मुझे तीन महीने बाद ही आई थी। फिर उसके बाद मुझे दो महीने बाद आई और मुझे ना कुछ टाइम तक दो दो महीने बाद ही आती रही, मतलब दो दो महीने बाद। और दो महीने बाद क्या आती थी, मतलब आपके जब सौ डॉलर कंप्लीट होते हैं आपको सैलरी आ जाती है, तो वही आती थी मतलब दो महीने बाद दस पंद्रह हज़ार के बीच में मेरे को सैलरी आती थी, बहुत ज़्यादा नहीं आती थी। और अभी भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं आती यार, ठीक है। वो तो थोड़ा बहुत ब्रांड से आ जाता है तो थोड़ा लगता है चलो कुछ है, कुछ कर रहे हैं, ऐसा लगता है। सो ऐसा हुआ कि पहली चार महीने बाद, फिर दो बार तीन तीन महीने बाद, फिर उसके बाद दो दो महीने बाद, तो कई टाइम तक ये सिलसिला चलता रहा। और फिर लास्ट ईयर से, लास्ट ईयर के आई थिंक मिडिल से ही, अगस्त के आसपास से ऐसा हुआ कि मुझे आ, हर मंथ आने लगी है लास्ट ईयर, ठीक है। तो अगस्त आई अगस्त या सितंबर था जब ऐसा हुआ कि मुझे तब से मंथली पेमेंट आती है, किसी महीने कम किसी महीने ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नहीं आती है ये। और फिर उसके बाद क्या है ना, अब क्या होने लग गया है कि थोड़ा सब्सक्राइबर्स वगैरह जब थोड़े से आपके बढ़ जाते हैं तो ब्रांड्स तो वैसे पहले से ही आ रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे ब्रांड्स जो आपको पैसा भी दें वो मुझे अब आने लगे हैं। इस तरीके से ये है मेरी इनकम। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि अभी उतना नहीं है जितना, मतलब उतना होता तो पता नहीं अभी तक पूरा इतना बढ़िया सेटअप बना। मेरा बड़ा मन है मैं करूँगी किस मतलब अपना सेटअप मैं ज़रूर बनाऊँगी, क्योंकि जब आप कोई काम करते हो ना, आपका भी बड़ा मन करता है आपके इर्द गिर्द ना वो वाला माहौल हो, लगे कि आप एक मतलब ऐसे रूम में एंटर किए हो, जैसे होता है ना आप ऑफिस जाते हो, ऑफिस रूम में एंटर करते हो, आपको लगे यार आप अपने प्रोफेशनल रूम में एंटर किए हो। तो वो मेरा सपना है और उसे मैं जल्द पूरा करूँगी और ज़रूर करूँगी। उसके लिए मैं कर रही हूँ इन्वेस्टमेंट कि मुझे इतना खर्चा करना है और मुझे अपना एक स्टूडियो रूम बनाना है यार, शौक़ है बस इसका मुझे शौक़ है, वो मैं ज़रूर करूँगी। पहले कर लेते हैं हल्की सी कॉन्टोरिंग।
कॉन्टोरिंग कर ली और अब लगाएंगे हम ब्लश। नेक्स्ट क्वेश्चन है अदिति का। इन्होंने कहा है कि इन्होंने इंस्टाग्राम के थ्रू मुझे फॉलो किया, फिर यूट्यूब पे सब्सक्राइब किया, थैंक यू सो मच। और ये कह रही हैं कि मतलब ये मुझसे पूछना चाह रही हैं कि आ, क्या मैंने मेकअप सीखा है कहीं से और मेरी एज क्या है। अच्छा एक चीज़ और, आ, ये जो क्वेश्चन है ना कि मेरी एज क्या है, आज की इस वीडियो में ये मैं आप पे छोड़ रही हूँ, जो भी मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, फॉलोवर्स हैं, कि आपको मुझे इस वीडियो के नीचे आ, मेरी जो एज है उसको कमेंट करके बताना है। जिसने बिल्कुल एग्जैक्ट बताई मैं उसको अपना गिव अवे विनर ज़रूर चूज़ करूँगी। मैं जानना चाहती हूँ कि आप क्या गैस कर सकते हो, तो ये मैं आप पे छोड़ रही हूँ। जो सच होगा वो तो मैं बताऊँगी ही, भाई एज छुपा के हमने जाना कहाँ है ये बताओ, जो है वो तो है। तो मैंने ब्लश को अच्छे से ब्लेंड कर लिया। अब फटाफट से इसको सेट कर लेते हैं मेकअप सेटिंग स्प्रे से। आपको सेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ रेने का मेकअप सेटिंग स्प्रे। गाइस जब भी कोई लिक्विड चीज़ यूज़ करो शेक ज़रूर करा करो, इसके नहीं तो जो भी एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं, और जब आप शेक करते हो तो ये जो है एक्टिव हो जाता है प्रोडक्ट। मेकअप सेटिंग स्प्रे हमेशा पहले एक बार इस तरीके से निकाल के फिर करना, क्योंकि जो पहला स्प्रे आता है ना कई बार वो बहुत तेज़ आ जाता है, तो मेकअप जहाँ एकदम तेज़ पड़ेगा मेकअप ख़राब हो जाएगा। आठ से दस इंच दूर रखना अपने फेस से, देन हल्का हल्का सा स्प्रे कर देना है। और हमेशा मैं आपको ये कहती हूँ कि जब भी आप मेकअप सेटिंग स्प्रे लगाओ ना अपने ब्लेंडर को, बस ये जो ड्रॉप्स आपके फेस पे आई हैं इसकी, आप उसको क्या कर रहे हो, सेट कर रहे हो। मेकअप को आपको नहीं छेड़ना, बस उसको हल्का सा सेट कर दिया, हो गया। और अब हाइलाइटर लगाएंगे। स्प्रे के बाद अब लगाएंगे फटाफट से हाइलाइटर अपने हाईएस्ट पॉइंट्स पे। सो, अब मैं फटाफट से लिपस्टिक अप्लाई कर लेती हूँ और उसके बाद मैं जो लास्ट क्वेश्चन है उसका आंसर करूँगी, और जो क्वेश्चन अभी पेंडिंग रह गया है उसका आपको रिप्लाई करूँगी सेटअप वाला। तो पहले फटाफट से ये लिपस्टिक अप्लाई करती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रीति का। ये कह रही हैं कि जब भी ये फाउंडेशन लगाती हैं ना तो इनका जो फाउंडेशन है वो ग्रे पड़ जाता है, मतलब इनका कलर जो है, जो कॉम्प्लेक्शन है वो डल पड़ जाता है। ये क्वेश्चन मुझे कई बार आया है, तो आज मैं आपको इसका आंसर देती हूँ फटाफट से कि जो फाउंडेशन लगाने के बाद जिनका फेस ब्लैक दिखता है, ग्रे दिखता है, काला काला सा दिखने लगता है, बिल्कुल डल दिखता है, उसके क्या क्या कारण होते हैं। देखो, रीज़न नंबर वन, आपके चेहरे पे पिगमेंटेशन होगी, ठीक है। अगर आपकी पिगमेंटेशन है, आपने उसको कलर करेक्ट नहीं किया है और डायरेक्ट फाउंडेशन लगाया है तो डेफिनेटली फाउंडेशन का कलर चेंज हो जाएगा, आपका फाउंडेशन जो है वो डार्क दिखेगा। नंबर टू, आपने स्किन केयर अपनी स्किन के अकॉर्डिंग नहीं किया है, ये बहुत ज़रूरी होता है। मतलब आप ये मत सोचा करो आप किसी यूट्यूबर को देख रहे हो उसने जो स्किन केयर फॉलो किया आप भी वही करो। अपनी स्किन टाइप को समझो, ड्राई स्किन है उसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट को चूज़ करो, ऑयली स्किन है उसके अकॉर्डिंग चूज़ करो, कॉम्बिनेशन स्किन है तो सीजन के अकॉर्डिंग चूज़ करो, ठीक है। तो अगर स्किन केयर गलत करोगे, मतलब काफ़ी ऑयली वाला स्किन केयर कर लिया है, मेकअप करोगे डेफिनेटली काला हो जाएगा। या फिर आपने प्राइमर का यूज़ नहीं किया है और अगर किया है तो गलत प्राइमर चूज़ किया है, क्योंकि प्राइमर भी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग चूज़ करना पड़ता है हमको। ऑयली स्किन है तो सिलिकॉन बेस वाला, ड्राई स्किन है तो क्रीम बेस्ड वाला, है ना, ऑयली स्किन वाले जेल बेस्ड वाला भी लगाते हैं, और टिंटेड प्राइमर आते हैं, कई तरीके के प्राइमर आने लग गए हैं। गलत प्राइमर चूज़ करोगे डेफिनेटली फाउंडेशन ख़राब हो जाएगा, ठीक। इस चीज़ का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ और हो सकती है कि आप जो फाउंडेशन यूज़ कर रहे हो उसका जो अंडरटोन है वो आपके स्किन के अंडरटोन के हिसाब से नहीं है। मतलब आ, जैसे अब मैं हूँ, मैं वार्म अंडरटोन की हूँ, तो अगर अब मैं कोई कूल अंडरटोन का फाउंडेशन लगाऊंगी तो डेफिनेटली वो मेरी स्किन पे कलर चेंज कर जाएगा। तो हमेशा फाउंडेशन अपनी अंडरटोन के अकॉर्डिंग लेना है, इसलिए फाउंडेशंस में आप देखते होंगे कूल अंडरटोन, वार्म अंडरटोन, है ना, इस तरीके के अंडरटोन बने होते हैं। तो यही कुछ रीज़न होते हैं जिनको हम ध्यान में नहीं रखते और फिर कहते हैं हमारा जो फाउंडेशन है वो कलर चेंज कर रहा है। तो बस इतनी सी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। I hope आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अब मैं फटाफट से जो अपने बाल हैं उनको थोड़ा सा ठीक कर लेती हूँ, इयरिंग्स डालती हूँ। अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ वो पेंडिंग क्वेश्चन जिसका आंसर मैंने कहा था आपको मैं लास्ट में दूंगी कि मैं किस तरीके से अपनी वीडियो को शूट करती हूँ। तो चलो आप फटाफट से वो क्लिप देख लो।
सो, ये है मेरा रूम जहाँ पर मैं आजकल शूट करती हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने वॉल पर ही ना कर्टन लगा रखा है पिंक कलर का, थोड़े से फ्लावर बंचेस वगैरह लगा रखे हैं। और इसे मैं एज अ बैकग्राउंड आजकल कुछ टाइम से, मतलब विंटर्स की स्टार्टिंग में ही मैंने ये बैकग्राउंड बना लिया था। एंड जो भी सामान मैंने मंगाया था, मैंने शॉर्ट्स वीडियो में आपको दिखाया था कि मैंने कहाँ से मंगाया। वैसे सारा जो भी बैकड्रॉप का मेरा सामान है मैंने मीशो से ऑर्डर किया था। फ्रंट में विंडो है, विंडो के ऊपर आपने देखा मैंने जो होम मेड अपनी रिंग लाइट है वो लगा रखी है। एंड यहाँ पर इस रूम में एक बेड है, बेड के अंदर और बेड के ऊपर बॉक्सेस में इस तरीके से मैं अपना सारा मेकअप का सामान रख देती हूँ। और ये मेरी रिंग लाइट है जिसको मैं <laughs> यूज़ करती हूँ। और गाइज़ मैं आपको भी यही बोलूँगी, मतलब अगर आप खुद से कुछ कर सकते हो, मतलब आप देख सकते हो यहाँ पर जो रिंग लाइट है ये होम मेड, मतलब इतना अच्छा काम करती है। मतलब मुझे कई लोग कहते भी हैं आपकी लाइटनिंग बहुत अच्छी है, आप कौन से रिंग लाइट यूज़ करते हो, तो आप देख सकते हो ये वाली रिंग लाइट है मैं फ़िलहाल जो यूज़ कर रही हूँ। वैसे मैंने अपनी रिंग लाइट एक ऑर्डर कर रखी है जो कि बहुत जल्दी अब मुझे रिसीव हो जाएगी, क्योंकि गाइस पता क्या है, इस रूम में एसी नहीं है तो आ, सर्दियाँ सर्दियाँ तो मैं इसमें शूट कर लेती हूँ, बट गर्मियों में बहुत दिक्कत हो जाती है। तो मुझे ना जो मेरा दूसरा बेडरूम है जहाँ पर हम लोग सोते हैं उस उस रूम में एसी है, तो मैं वहाँ पर फिर शूट करूँगी अब गर्मियों में। तो मैंने उसके लिए रिंग लाइट मंगा रखी है। ऐसा है ना, ये रूम थोड़ा सेपरेट है तो यहाँ पर इस तरीके की लाइट लगी बुरी नहीं लगती, लेकिन फिर वो प्रॉपर बेडरूम है वहाँ पर ही अच्छी नहीं लगेगी, तो इसलिए मैंने रिंग लाइट ऑर्डर कर रखी है। ये मेरा ट्राईपॉड है, इसे मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था, ये डिजिटेक का ट्राईपॉड है। और उसके अलावा ये मेरे माइक है जिनको मैं यूज़ करती हूँ, बोया के माइक हैं ये दोनों। इसको तो ये वाला मैं अपना जब भी टॉक थ्रू वीडियो करती हूँ तब लगा लेती हूँ, एंड ये जो दूसरा वाला है उसको मैं वॉइस ओवर के लिए यूज़ कर लेती हूँ, अभी भी मैं उसी को यूज़ कर रही हूँ। सो बस ये छोटा सा मेरा सेटअप है गाइस, और जिसको दिखाने में मुझे बिल्कुल भी अजीब नहीं लगा, क्योंकि जब हम शुरुआत करते हैं तो हम थोड़े से ही करते हैं और धीरे धीरे अपनी चीज़ों को जोड़ते हैं। तो कैसा लगा आपको मेरा ये छोटा सा सेटअप और मेरी होममेड रिंग लाइट, मुझे गाइस कमेंट करके आप ज़रूर बताना, मुझे आपके कमेंट्स का वेट रहेगा।
सो, कैसा लगा आपको आज का ये Q and A video? I hope मैं आपको आपके जो भी क्वेश्चन हैं उनके आंसर अच्छे से दे पाई हूँ। और कैसा लगा मेरा यूट्यूब सेटअप है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और मुझे इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर लेना। Thank you, thanks for watching.